Hello everyone, welcome to my show. तो दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप हमेशा की तरह अच्छे रहें। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस खास वीडियो की। दोस्तों आज हम बात करेंगे आपकी रसोई में सबसे खास मसाले के बारे में, लाल मिर्च, जिसके बिना किसी भी डिश को बनाना अधूरा सा है। चलिए आपको बताते हैं बाजार से लाए गए पैकेट बंद या खुले मसाले कहीं मिलावट युक्त तो नहीं। अक्सर ऐसे सवाल आपके मन में अवश्य आते होंगे। खाने के सामान में मिलावट आजकल आम बात हो चुकी है। नवरात्रि और दुर्गा पूजा शुरू होने को है और ऐसे में मिलावट आम बात है। फल से लेकर सब्जियों तक हर चीज में आपको मिलावट देखने को मिल रही है। मसालों में मिलावट तो फिर भी आम बात है, मसाले हमारे खाने में जान डालते हैं। स्वादिष्ट खानों की बात हो और मसालों की बात ना छिड़े, क्या ऐसा हो सकता है भला? खैर, ज्यादा मुनाफा बनाने के चक्कर में दुकानदार मिलावट करते हैं, पर क्या आप वो तरीके जानते हैं जिनसे मसालों में मिलावट की पहचान की जा सके? चलिए हम आपको बताते हैं ये खास बात जो सबको जाननी बहुत जरूरी है। पहले तो ये जान लीजिए कि लाल मिर्च में किस तरह मिलावट की जाती है। इसमें रंग के लिए आर्टिफिशियल रंगों का इस्तेमाल किया जाता है। लाल रंग दिखने के लिए ईंट का चूरा तक मिलाया जाता है। खराब मिर्चों को पीसकर उसमें आर्टिफिशियल रंगों को मिलाकर मिर्ची को अधिक लाल दिखने की कोशिश की जाती है, जिससे कि लोग उसकी तरफ आकर्षित हों, उसे खरीदने के लिए उत्सुक रहे। इसी तरह बाजार में मिलने वाली पिसी हुई लाल मिर्च में ईंट का चून, चाक पाउडर, चोकर, साबुन या रेत डालकर उसे खराब किया जा सकता है। Food safety and standard authority of India FSSAI ने हाल ही में उपभोक्ताओं को जागरूक करने के लिए अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो भी शेयर किया है। बाजार से मसालों को खरीदते वक्त ग्राहक को बहुत सावधान रहना चाहिए। FSSAI ने इस जालसाजी से बचने के लिए तरकीब भी ट्विटर पर वीडियो के माध्यम से शेयर की है। मिलावटखोर लाल मिर्च में ईंट का चूर्ण या फिर रेत जैसी चीजों का इस्तेमाल करते हैं। इसे पहचानने के लिए पानी का एक आधा भरा हुआ गिलास लें, उसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालें, मिर्च को चम्मच से हिलाएं। इसके बाद भीगी हुई मिर्च पाउडर को हथेली पर हल्के हाथ से रगड़ें। इसे रगड़ते वक्त अगर आप किरकिरापन महसूस करते हैं तो समझिए ये मिलावटी है। अगर आपको चिकनापन महसूस हो रहा है तो समझिए कि इसमें या तो साबुन को पीस कर मिलाया गया है या फिर अरारोट में सुर्ख लाल रंग मिलाकर इस्तेमाल किया गया है। मिर्च पाउडर में स्टार्च है या नहीं, ये जांचने का आप करीब आधा चम्मच मिर्च पाउडर लें, इसमें टिंचर आयोडीन या आयोडीन सॉल्यूशन की बूंदें डालकर देखें। अगर पाउडर का रंग नीला होता है तो पाउडर में स्टार्च की मिलावट है। रंग की मिलावट है या नहीं, ये जांचने के लिए आधा गिलास पानी लें, इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें, पानी में लाल मिर्च को मिक्स कर दें।
अगर मिर्च का पाउडर पानी में घुल गया और पानी गहरा लाल रंग का हो गया तो रंग की मिलावट है। साथ ही ध्यान दें कि मिर्च पानी में कभी भी पूरी तरह घुलती नहीं है, बल्कि तैरती रहती है। और यदि मिर्च पानी में घुल जाती है तो समझ लें कि वह मिर्च नहीं बल्कि गाय को खिलाने वाला आहार चोकर है, जिसको ग्वाला गाय को चारे में मिलाकर खिलाया जाता है। तो दोस्तों, आपको बता देते हैं कि कितना मिलावटी चीज़ें चल रही हैं, हर चीज़ में मिलावट चल रही है। लेकिन अगर आप लाल मिर्च को अगर पहचानना चाहते हैं कि वो असली है या नकली है तो आप हमारे बताए हुए इन टिप्स को आजमाइए, फिर देखिए हेल्दी और फिट रहेंगे। और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। Take care and bye bye.